आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। India vs South Africa ODI series, जो इंडिया तीन ज़ीरो से हार चुका है। It is a complete whitewash for India. Last whitewash India ने 2020 में न्यूजीलैंड के खिलाफ फेस किया। इंडिया ने काफ़ी टाइम के बाद ओडीआई खेला। KLrahul का डेब्यू कैप्टनसी था एज अ ओडीआई कैप्टन। दो ओडीआई मैचेस में बिल्कुल फाइट नहीं दिखा। थर्ड ओडीआई में एक अच्छा फाइट दिखा, पर एट लास्ट वो मैच भी हारी इंडिया। अब अगर प्रॉब्लम की बात करूँ तो ये सीरीज में बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों में प्रॉब्लम दिखी। बैटिंग में सिर्फ विराट धवन का मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन था, पंत का सिर्फ एक मैच में दिखा। बैटिंग की बात करूँ तो काफ़ी वीक लग रही थी। धवन या कोहली छोड़ के सभी ने बहुत बेकार बैटिंग की। वेंकटेश अय्यर को सिलेक्टर्स ने बस आईपीएल के फॉर्म बेसिस पे लिया, उनका कोई एक्सपीरियंस नहीं था। डोमेस्टिक मैचेस में जिनका परफॉर्मेंस अच्छा उनको लेना चाहिए, लाइक विजय हजारे ट्रॉफी। यहाँ पे klrahul ने ओपनिंग की। जब रोहित शर्मा आएंगे वो खुद धवन के साथ ओपनिंग करेंगे। klrahul ने यहाँ पे क्यों चेंज किया उनका पोजीशन उनको ही पता, जो कि टेम्परेरी था, which was a big question. अगर गायकवाड़ को चांस देते वो एज अ फिनिशर खेलते, बैटिंग में डेप्थ मिलता। गायकवाड़ का बढ़िया डोमेस्टिक सीजन रहा, but he was warming benches. Venkatesh Iyer needs to play more domestic matches. बाकी श्रेयस अय्यर, पंत भी कुछ खास नजर नहीं आए। Shreyas Iyer was looking without confidence. Pant ने एक मैच में ज़रूर अच्छा खेला, बट बाकी मैचेस में इररेस्पॉन्सिबल शॉट खेल के आउट हुए, specially in third ODI. Bowling की बात करूँ तो पहली ओडीआई में बस चार विकेट, दूसरे ओडीआई में बस तीन wicket, which was very under performing from Indian bowlers. Bhuvneshwar Kumar was very disappointing, बहुत ही खराब बॉलिंग की उन्होंने। I think it is time to look for bowlers in form. Ashwin भी कुछ खास नहीं रहे। हमें मिडल ओवर्स में विकेट नहीं ले पाए, यही एक रीज़न हुआ जिससे South Africa ने एक अच्छा टारगेट सेट किया। थर्ड ओडीआई में दीपक, प्रसिद्ध कृष्णा ने विकेट्स में कंट्रीब्यूशन किया, which was positive, but again 287 का target, which was little more. India needs to work on all this factors. Batting में रोहित धवन ओपनिंग करेंगे, मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए कि रोहित और धवन ओपनिंग करेंगे, फिर कोहली वन डाउन, फिर नंबर चार पे सूर्या चाहिए। He is really having a good tactics to play ahead. फिर पंत और राहुल एज अ फिनिशर खेलेंगे। पंत तो वैसे भी एग्रेसिव खेलते हैं, so he is not suitable for number four. फिर प्लेयर्स लाइक जडेजा या दीपक चाहर।
जो बॉलिंग ऑलराउंडर जैसे खेलेंगे। जडेजा के बाद दीपक चाहर आ सकते हैं, फिर बुमराह, चाहल और एक बॉलर जिसके लिए प्रसिद्ध कृष्णा या सिराज या नटराजन डिपेंडिंग ऑन अवेलेबिलिटी लेना चाहिए। We need wicket takers, ये मैं कहना चाहता हूँ। South Africa specially de Kock, Temba Bavuma, van der Dussen, इन्होंने काफ़ी अच्छा खेला। इवन बॉलिंग भी अच्छी थी from spinners too. South Africa ने बढ़िया खेला। अब next ODI series against West Indies के साथ है। मैं भी भुवनेश्वर कुमार को ड्रॉप करेंगे। Let's see how it goes. So that's it दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। मिलते हैं जल्द नए वीडियो में। Thank you.